नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज पीआर और मैं हूं प्रीति। आज हम चर्चा करेंगे देश, दुनिया और बिहार से जुड़ी तमाम अहम खबरों का, जो आज के अखबार में प्रकाशित हुई है। तो बढ़ते हैं अपनी पहली खबर की तरफ।
नीतीश बोले, बिहार पर विशेष ध्यान दे केंद्र, इथेनॉल का कोटा बढ़े 125 लीटर हो। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि केंद्र सरकार बिहार पर विशेष ध्यान दे। बिहार देश के विकास के महत्वपूर्ण योगदान करना चाहता है। यहाँ आबादी का घनत्व अन्य राज्यों की तुलना में बहुत अधिक है। एक वर्ग किलोमीटर में बिहार में जितनी आबादी है उतनी देश में किसी राज्य में नहीं है। क्षेत्रफल के मामले में बिहार बारहवें स्थान पर है, जबकि आबादी के मामले में तीसरे नंबर पर। नितिन गडकरी ने से व्यक्तिगत व पुराने संबंधों को हम भूले नहीं हैं, हम सब मिलकर देश व बिहार के विकास के लिए काम करें। देश भर में नौ दशमलव छह छह लाख से ज्यादा ईवी, इसमें सबसे ज्यादा दो दशमलव सात छह लाख यूपी में, बिहार का स्थान चौथा। केंद्र सरकार देश में हाइब्रिड और इलेक्ट्रॉनिक वाहनों को बढ़ावा दे रही है, इसीलिए कई योजनाओं की शुरुआत की गई है। नतीजा ये है कि आज देश की सड़कों पर नौ लाख छियासठ हजार तीन सौ तिरसठ इलेक्ट्रिक वाहन चल रहे हैं। यह आंकड़ा इकतीस जनवरी तक का है। केंद्रीय भारी उद्योग राज्य मंत्री कृष्णपाल गुज्जर ने राज्यसभा में बताया कि ईवी पर जीएसटी 12 परसेंट से घटकर 5 परसेंट किया गया है। चार्जर चार्जिंग स्टेशनों पर जीएसटी 18 परसेंट से घटकर 5 परसेंट कर दिया गया है। बिहटा एयरपोर्ट के लिए एक सौ निन्यानवे एकड़ जमीन नहीं मिली तो कहीं और हो जाएगा शिफ्ट। छह साल पहले बिहटा एयरपोर्ट से इंटरनेशनल विमान के ऑपरेशन और टर्मिनल भवन बनाने के लिए नागरिक विमानन मंत्रालय और बिहार सरकार ने घोषणा की थी, पर अब तक केवल चार दीवारी का काम हुआ है। बिहार सरकार ने 108 एकड़ जमीन दी। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने बिहार सरकार से इस एयरपोर्ट के लिए 1200 फीट रनवे के लिए एक सौ इक्यानवे दशमलव पाँच एकड़ और सिटी साइट डेवलपमेंट के लिए आठ एकड़ जमीन की मांग की है। सरकार ने चौवन हजार करोड़ खर्च करे सड़कों की कनेक्टिविटी बेहतर की। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि बिहार सरकार ने अब तक चौवन हजार करोड़ खर्च कर सड़कों की कनेक्टिविटी बेहतर की है। जब से हमें काम करने का मौका मिला है, हम सभी क्षेत्रों में काम विकास का काम लगातार कर रहे हैं। केंद्र सरकार की योजनाएं भी चल रही है। हमने बिहार के सुदूरवर्ती इलाकों से छह घंटे में पटना पहुंचने का लक्ष्य हासिल किया। अब पांच घंटे के लक्ष्य पर काम हो रहा है। वे शुक्रवार को मुंगेर में गंगा नदी पर रेल सह सड़क पुल के पहुंच पथ व घोरघाट पुल के लोकार्पण के बाद सभा को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि घोरघाट पुल शुरू होने से मुंगेर से भागलपुर जाने का रास्ता काफी सुगम हो गया है। पटना विश्वविद्यालय में स्नातक के छात्रों का रजिस्ट्रेशन अब 19 तक। पटना विश्वविद्यालय में सत्र 2021 से 24 में नामांकन लेने वाले छात्रों को रजिस्ट्रेशन का एक और मौका विश्वविद्यालय प्रशासन ने दिया। स्नातक स्तर के सभी वोकेशनल और रेगुलर छात्रों का रजिस्ट्रेशन अब 19 फरवरी तक हो सकेगा। विश्वविद्यालय प्रशासन ने रजिस्ट्रेशन शुल्क शुल्क ऑनलाइन जमा करने की तिथि विस्तारित कर दी है। डीटीओ रहे रजनीश व अजय के काले धन के सभी स्रोतों को ट्रैक करेगी ईडी।
अब इसकी पड़ताल में जुट गई है। खास बात यह है कि इन दोनों अफसरों ने मनी लॉन्ड्रिंग के लिए किन लोगों की मदद ली है, अब वे भी रेडार पर आएंगे। जांच का दायरा व्यापक होगा और इनके साथ अब कई और फंसेंगे। अभी पड़ रही है ठंड तो मई में 40 तक पारा जाते ही होगी बारिश। इस साल मई जून में पड़ने वाली गर्मी से लोगों को राहत मिलेगी। पिछले 60 वर्षों में जब भी प्रदेश में लंबे समय तक ठंड व शीतलहर रही, गर्मी के समय कई महीने में अधिकतम तापमान 40 से 41 डिग्री तक पहुंचा है। लेकिन जब भी जनवरी में ठंड कम पड़ रही है, मई में अधिक गर्मी पड़ी है। अधिकतम तापमान 43 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचने की पहुंचने के साथ ही बारिश भी कम हुई है। वहीं अधिक ठंड पड़ने पर मई में तापमान के बढ़ते ही बारिश हुई है। रोहित की कप्तानी में वनडे में भारत की तीसरी ट्रॉफी। भारत ने तीसरे और आखिरी वनडे मैच में वेस्टइंडीज को छियानवे रन से हरा दिया। भारतीय टीम ने वेस्टइंडीज पर पहली बार क्लीन स्वीप किया। रोहित की कप्तानी में भारत ने वनडे की ये तीसरी ट्रॉफी जीती है। केवल 10 परसेंट पुलिस अधिकारी ईमानदार, भ्रष्ट अफसरों को बाहर करने का ये सही काम, हाईकोर्ट ने कहा।
आज के अखबार में प्रकाशित हुई खबरों में इतना ही। आप बने रहे न्यूज़ पीआर के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। धन्यवाद।